Hello class 11th के बच्चों, तो कैसे हैं आप लोग बच्चों? बहुत अच्छे होंगे। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कीटोन के ऊपर, ठीक है। पीछे हम लोग बहुत सारे वीडियोस को कवर कर चुके हैं, like alkane, alkene, alkyne, cycloalkane, complex substituent, introduction of functional group, functional group में फिर हो गया अल्कोहल, फिर एल्डिहाइड, और आज का जो वीडियो है वो कीटोन के ऊपर। आप डायरेक्ट इस वीडियो पर आए हैं तो पिछला वीडियोस जाकर जरूर देखें, तभी आपको अच्छे से समझ में आएगा, पूरा कहानी तभी समझ में आएगा। अब वीडियोस का जो भी लेक्चर्स बना हुआ है वो वीडियोस का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, नहीं तो आई बटन पे जाके देख सकते हैं, वहाँ सिस्टमेटिक ढंग से पार्ट बाय पार्ट आपको वीडियोस मिल जाएगा, ठीक है। तो यस, मेरा नाम है विजेतानंद और आप देख रहे हैं आप ही का चैनल Eklavya Vatika. तो आइए शुरू करते हैं। उससे पहले एक बहुत मोटिवेशनल शायरी आपको सुना देता हूं। हर रोज गिरकर मुकम्मल खड़े हैं, हर रोज गिरकर मुकम्मल खड़े हैं, ए जिंदगी गौर से देख मेरे हौसले तुझसे भी बड़े हैं। तो इन्हीं बातों के साथ मैं आज का टॉपिक शुरू कर रहा हूं। आप लोग हेडिंग लगा देना कीटोन, यानी आज का जो वीडियो होने वाला है वो कीटोन के ऊपर होने वाला है, कीटोन, ठीक है बच्चों, कीटोन। आपको पता है ना कीटोन को कैसे हम लिखते थे, R C double bond O R dash. यहां पे दोनों तरफ कार्बन की चैन होगी और बीच में जो है ये कार्बोनल ग्रुप होगा, ठीक है, समझ में आया ना। हाँ, कीटोन जो होते हैं हमेशा बीच में होते हैं, इसी के लिए इसको बोला जाता है ter, non terminating, sorry non terminating functional group, non terminating functional group, क्योंकि यह टर्मिनल पोजीशन पर नहीं होता है। टर्मिनल पोजीशन मतलब लास्ट में, लास्ट में यानी कॉर्नर पे ये कभी नहीं पाए जाएंगे, ये हमेशा मिडिल में ही पाए जाते हैं, इसी के लिए इसको नॉन टर्मिनेटिंग फंक्शनल ग्रुप बोला जाता है। एक तरह, एक और तरह का होता है फंक्शनल ग्रुप जिसे हम बोलते हैं टर्मिनेटिंग फंक्शनल ग्रुप, जो हमेशा आपको टर्मिनल पोजीशन पर मिलेगा, जो हमेशा आपको टर्मिनेट, टर्मिनल पोजीशन पर मिलेगा। बहुत सारे फंक्शनल ग्रुप हैं, जैसे हम आगे पढ़ाएंगे आपको, अम, कार्बोक्सिलिक एसिड के बारे में। कार्बोक्सिलिक एसिड को कैसे लिखते थे, R C double bond O O H, carboxylic acid. कल जो हमारा लेक्चर था वो एल्डिहाइड, वो भी हमारा नॉन टर्मिनेटिंग फंक्शनल ग्रुप में आता है। एसिड एमाइड भी हमारा क्या था? टर्मिनेटिंग functional_group था, एमाइड है ना, NH2, acid amide. फिर हमारा acid halide, R C double bond O R X, और भी बहुत सारे जो होते हैं वो टर्मिनल functional_group होते हैं, जो कि हमेशा जो है चैन के लास्ट में ही हमको मिलते हैं, उसी को टर्मिनल functional_group बोला जाता है। और जो हमेशा मिडिल में पाए जाते हैं उसको नॉन टर्मिनेटिंग functional_group बोला जाता है। I think आपको ये बात क्लियर हो गई होगी। तो चलिए, अच्छा कीटोन के लिए हम सेकेंडरी सफिक्स क्या यूज करते हैं? सेकेंडरी सफिक्स इसके लिए हम यूज करते हैं ऑन। क्या करते हैं? O N E one, on, one नहीं ऑन। उधर दिख रहा है ना? चलिए पहला हम ले लेते हैं कीटोन फैमिली का फर्स्ट मेंबर जो होता है वो होता है कार्बन कार्बन कार्बन, और यहां से ओ, और ये एक वैलेंसी सेटिस्फाई तीन हाइड्रोजन, एक वैलेंसी सेटिस्फाई तीन हाइड्रोजन। बीच में देखिए कार्बोनल ग्रुप है यानी कीटोन है। नंबरिंग किधर से होगी? नंबरिंग उधर से होती है जहां से functional_group पास पड़ता है, तो इसको फर्स्ट नंबर मत दे देना, बीच से नंबरिंग नहीं होती है, लास्ट से होगी। इसको फर्स्ट, इसको सेकंड, इसको थर्ड। क्या नाम बनेगा? तीन कार्बन है तो प्रॉप, सिंगल बॉन्ड है तो ए एन ई। देखिए कार्बन और ऑक्सीजन के बीच में सिंगल बॉन्ड है तो उसका कोई वैल्यू नहीं होता, उसको हम, अ, सेकेंडरी सफिक्स नहीं, वेरी सॉरी प्राइमरी सफिक्स होगा ना, प्राइमरी सफिक्स, ठीक है। नहीं नहीं नहीं, वेरी सॉरी, सही था ना, सेकेंडरी सफिक्स ही होगा ना। इसके लिए ना ए एन ई इसीलिए लगा रहे हैं क्योंकि यह प्राइमरी सफिक्स होता है। वेरी सॉरी, वहां पे गड़बड़ हो गया। प्रोपेन, अब देखिए कार्बन ऑक्सीजन के बीच में अगर डबल बॉन्ड है तो उसका कोई मतलब नहीं, अगर कार्बन कार्बन के बीच में डबल बॉन्ड होगा तब हम प्राइमरी सफिक्स में जो है ई एन ई ऐड कर सकते हैं, अगर नहीं है तो A N he, A N E he add करेंगे। प्रोपेन टू पे ऑल है। अब देखिए ओ ई दोनों साथ आ रहा तो पहले वाला वोवेल कट जाता है। IUPAC कहती है कि ये आप ये कीटोन का जो फर्स्ट फैमिली मेंबर का जो, अ, ये कंपाउंड है उसका सेकंड पोजीशन भी आप हटा सकते हो, क्योंकि ओवरऑल देखिए कीटोन का जो फर्स्ट, अ, फैमिली का मेंबर है, first homologous series of ketone, वो तो तीन कार्बन से ही स्टार्ट होगा ना, ये कभी भी टर्मिनल पोजीशन पे तो पाया नहीं जाएगा, ये तो नॉन टर्मिनल पोजीशन पर पाया जाएगा, और नॉन टर्मिनल पोजीशन पर पाया जाएगा, इसी के लिए हमेशा ये बीच में ही होगा। मिनिमम कार्बन होना चाहिए तीन, तभी फर्स्ट जो है होमोलोगस सीरीज बनेगा कीटोन का, अन्यथा नहीं बन सकता। कम से कम तीन, अ, कार्बन होना चाहिए तब जाके यहाँ पे बनेगा हमारा फर्स्ट फैमिली, अ, फर्स्ट फैमिली का मेंबर, ये प्रोपेन टू ऑल, या इसको प्रोपेनॉल भी बोलते हैं, प्रोपेनल, प्रोपेनल।
ठीक है। इसका एक और नाम ऑल क्यों लगा दिया यार, ऑल क्यों लगा दिया, ऑन लगेगा ना। Very sorry, very very sorry, मेरा दिमाग कहाँ जा रहा समझ में नहीं आ रहा। प्रोपेन, प्रोपेनॉन हो जाएगा, propane, propanone, very sorry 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 very sorry. अब इसका कॉमन नाम एक बहुत फेमस है, इसका एक कॉमन नेम बहुत ही ज़्यादा फेमस है, वो है एसीटोन। एसीटोन, इसको आप लिख लीजिए। जैसे दूसरा मैं ले लेता हूं, कार्बन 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 कार्बन, यहाँ ओ एक वैलेंसी सेटिस्फाई तीन हाइड्रोजन, यहाँ चारों सेटिस्फाई, यहाँ दो सेटिस्फाई दो हाइड्रोजन, यहाँ एक सेटिस्फाई तीन हाइड्रोजन। नंबरिंग किधर से होगी, जिधर से functional_group पास पड़ता है, इधर से वन टू थ्री एंड फोर। क्या नाम पड़ेगा, क्या नाम पड़ेगा, चार कार्बन है तो ब्यूट, सिंगल बॉन्ड है तो A N E, second number position पर O N E, secondary suffix तो यही होने वाला है। अब ओ और ई दोनों एक साथ आ रहा तो ई को कट देंगे। और IUPAC कहती है कि आप इस कंपाउंड के लिए भी सेकंड पोजीशन हटा सकते हो। क्यों? क्योंकि आप चाहे तो इधर देते ऑक्सीजन या तो इधर देते, टर्मिनल पोजीशन पर नहीं देना है आपको, नॉन टर्मिनल पोजीशन पर देना है ये functional_group कार्बोनल ऑक्सीजन वाला। तो चाहे आप इधर देते तो इधर से नंबरिंग हो जाती वन टू, आप इधर देते यहाँ पे तो इधर से नंबरिंग हो गई। इसी के लिए होता तो कार्बोनल ग्रुप को सेकंड नंबर ही, यानी कीटोन का तो सेकंड नंबर ही होता, चाहे आप इधर से करो चाहे आप इधर से करो। तो इसी के लिए आप इसका भी सेकंड पोजीशन हटा सकते हो, लेकिन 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 आप इसका सेकंड पोजीशन नहीं हटा सकते। Carbon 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 carbon, इसका आप जो है अगर यहाँ पे करते हैं इसका सेकंड पोजीशन आप नहीं हटा सकते, इसको सेकंड पोजीशन आप लिखना ही पड़ेगा, ठीक है। एक वैलेंसी सेटिस्फाई, तीन हाइड्रोजन, चारों सेटिस्फाई है, दो सेटिस्फाई, इधर दो सेटिस्फाई, इधर एक सेटिस्फाई, तीन हाइड्रोजन। क्या नाम पड़ेगा, इधर से नंबरिंग होगी वन टू थ्री फोर फाइव, क्या नाम पड़ेगा, पेंट, सिंगल बॉन्ड तो A N E, second number पर ऑन। अब ओ और ई दोनों एक साथ आ रहा तो ई कट जाएगा। तो ये दो, ये सेकंड पोजीशन आप नहीं हटा सकते, ये नहीं हटा सकते, क्योंकि आप <clears throat> कीटोन को यहाँ भी रख सकते थे, आप कीटोन को यहाँ भी रख सकते हैं, इसी के लिए ये पोजीशन हम हटा नहीं सकते। इसको मिटा दें, इसको मिटा दें, कहाँ गया मिटाने वाला यार, चलिए यहाँ पे है, मिटा दें इसको। चलिए समझ में I think आ रहा है, पॉज करके नोट कर लीजिए पीछे जाकर अगर नहीं लिखे हैं आप लोग तो। चलिए जी इसको भी मिटा दूं जी।
चलिए बाबू नेक्स्ट क्वेश्चन को ट्राई कीजिए तो। ट्र, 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 एक दो तीन चार पाँच, यहाँ से कार्बोनल ग्रुप, ठीक है, कार्बन लगा लोगे, carbon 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 carbon, क्या नाम पड़ेगा, पांच कार्बन है तो पेंट, सिंगल बॉन्ड है तो ए एन ई, और जानते हो वन टू थ्री ही होगा, फोर फाइव, अरे आप तो ये पता ही है, पेंटेन थर्ड पे ऑन लगेगा। अब ओ और ई एक साथ आ रहा तो ई कट जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन को भी ट्राई कीजिए, कार्बन कार्बन एक दो तीन चार पाँच छः सात, और यहाँ पे इस तरीके से, ठीक है, और यहाँ पे है कार्बोनल ग्रुप, ठीक है, कार्बन लगा लोगे, carbon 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 carbon, hydrogen लगाना जरूरत नहीं है अभी, एक दो तीन, नंबरिंग तो इधर से ही होगी, one two three four five six seven, क्या नाम पड़ेगा फोर्थ नंबर पे, साइक्लोब्यूटाइल ही है ना, ये क्या है साइक्लोब्यूटाइल। अगर ये आपको नहीं पता तो पिछला वीडियोस देख के आइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। ये मैं कैसे इसका नाम साइक्लोब्यूटाइल लिख रहा, वो आप पीछे जाकर पिछला वाला जो लेक्चर्स है उसको देखें, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है या आई बटन पे आपको मिल जाएगा। फोर पे साइक्लोब्यूटाइल, रूट वर्ड सात कार्बन की है तो हेप्ट, सिंगल बॉन्ड तो ए एन ई, और थर्ड नंबर पे ऑन। अब ओ और ई एक साथ आ रहा तो ई को काट देंगे, ठीक है। अब कुछ क्वेश्चंस मैं आपको दे रहा हूं, खुद से ट्राई करने की कोशिश करें। ये रहा यहाँ पे ओ, एक क्वेश्चन ये भी करना आप। चलिए ये दोनों क्वेश्चन को ट्राई करने की कोशिश करें, ये दो क्वेश्चन को ट्राई करने की कोशिश करें बच्चों। चलिए कर लिए हैं, चलिए बता दूं, इसको फर्स्ट देंगे, इसको second, third, fourth, fifth and sixth. क्या नाम पड़ेगा, क्या नाम पड़ेगा इसका? चलिए साइक्लो हेक्स सिंगल बॉन्ड तो ए एन ई, और फर्स्ट नंबर पे ऑन, ओ आ रहा, ई कट जाएगा, ये सब पता है आपको। किसको फर्स्ट देंगे, इसको फर्स्ट देंगे, इसको सेकंड, इसको थर्ड, इसको फोर्थ, इसको फिफ्थ, इसको सिक्स्थ। क्यों इसको फर्स्ट दिए, इसको सेकंड क्यों नहीं दिए? क्योंकि इधर से जाते तो functional_group का पोजीशन ज़्यादा हो जाता, लोएस्ट पोजीशन मिलना चाहिए functional_group को, इसी के लिए ऐसा किया है। फर्स्ट सेकंड थर्ड, क्या नाम पड़ेगा इसका? साइक्लोहेक्स सिंगल बॉन्ड तो A N E, first comma third पे डाई ऑन। अब यहां पर जो है ई नहीं कटेगा क्योंकि ये डी जो है कांस्टेंट है, सॉरी कांस्टेंट बोल रहा हूं, कॉन्सोनेंट है, इसीलिए नहीं कटेगा। इस बातों को भी जल्दी से नोट कर लिया, ठीक है।
तो चलिए बच्चों, I think आप इन सारों बातों को नोट कर लिए होंगे। अगर आप लोग क्लास एलेवेंथ में हैं तो बहुत अच्छे से तैयारी कीजिए, ठीक है, क्योंकि जो एलेवेंथ में पढ़िएगा, ठीक है, अगर आपका बेस स्ट्रांग हो जाएगा तो ट्वेल्थ फिर आपके लिए आसान हो जाएगा। रगड़ के मेहनत कीजिए। आप सोचिए कि आप यहाँ पे क्यों हैं, आप क्यों पढ़ रहे हैं, मैन एम क्या है, गोल बनाइए, गोल सेट कीजिए, ठीक है, गोल सेट कीजिए। आपका कोई अगर गोल है वो चीज़ करने का, सच में करने का, सच में पाने का है। अगर आप बातें करते हैं कि वो मिल जाता, काश ऐसा हो जाता, मेरी लाइफ ऐसी हो जाती, मज़ा आ जाता यार, काश ऐसा हो जाता। सिर्फ बात कर रहे हो अपने दोस्तों के साथ कि आज काश ऐसा अगर हो जाता तो यार, अगर आप इस तरह का बातें कर रहे हो और उसके लिए मेहनत एकदम इतनी सी कर रहे हो, मेहनत बिल्कुल भी नहीं कर रहे, तो वो डेफिनेटली आपसे नहीं होगा, कभी नहीं होगा, कभी नहीं होगा आपसे। जो आपका एम है, जो आपका गोल है, उसके लिए आपको रगड़ना पड़ेगा, छोटा मोटा नहीं, बहुत जम के रगड़ना पड़ेगा, बहुत भयानक वाला मेहनत करना पड़ेगा। जब तक घिसोगे नहीं तब तक जीतोगे नहीं, ठीक है, समझ में आ रहा है ना। अब मोटिवेट करने के लिए आपके सामने एक शायरी प्रस्तुत कर रहा हूं मैं। बेहतर से बेहतर का तलाश करो, बेहतर से बेहतर का तलाश करो, मिल जाए नदी तो समंदर का तलाश करो, मिल जाए नदी तो समंदर का तलाश करो, टूट जाते हैं शीशे अक्सर पत्थर की चोट से, टूट जाते हैं शीशे अक्सर पत्थर की चोट से, टूट जाए पत्थर ऐसा शीशा तलाश करो। जी हाँ बच्चों, तो इन्हीं बातों के साथ मैं इस टॉपिक में बस इतना ही रखता हूं। अब कुछ कॉमन नेमिंग देख लेता हूं कीटोन का। अच्छा, एक क्वेश्चन आप खुद से करना चाहोगे, एक क्वेश्चन मैं करा देता हूं। ये क्वेश्चन, ये, ये जो है, ये क्वेश्चन आपका होमवर्क है, होमवर्क में इसे जरूर ऐड करें, ठीक है, इसे होमवर्क में ऐड करें और इसे जो है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं, मैं इसका सही आंसर पिन कर दूंगा, ठीक है, समझ में आया? चलिए मिटा दूं जरूर। तो अब हम बात करते हैं कुछ कॉमन नेमिंग की, ठीक है, कुछ कॉमन नेमिंग हम कर लेते हैं। अब हेडिंग लगाइएगा, common, common naming of ketone, कीटोन के लिए कॉमन नेमिंग, तो उसके लिए हम यूज करते हैं एल्काइल एल्काइल कीटोन। क्या यूज करते हैं? एल्काइल एल्काइल कीटोन। जैसे पहला carbon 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 double bond से ऑक्सीजन, तीन हाइड्रोजन इधर, तीन हाइड्रोजन इधर। नंबरिंग, नंबरिंग वंबरिंग थोड़ी ना करना, IUPAC naming नहीं कर रहे, कॉमन नेमिंग कर रहे हैं। इसके लिए एल्काइल एल्काइल कीटोन यूज करते हैं। देखिए इधर एल्काइल, इधर एल्काइल और बीच में रह गया कीटोन। इधर देखिए ये एल्काइल, ये एल्काइल, बीच में कीटोन। क्या नाम पड़ेगा इसका? क्या नाम है इस एल्काइल ग्रुप का? मिथाइल। इधर भी मिथाइल, मिथाइल, मिथाइल और बीच में कार्बोनल ग्रुप, तो उसी को तो कीटोन बोलते हैं, कीटोन। या इसको मिथाइल मिथाइल को डाई मिथाइल भी लिख सकते हैं, डाई मिथाइल कीटोन। आगे बढ़िएगा, कार्बन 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 कार्बन, यहाँ पे कीटोन, तीन हाइड्रोजन, तीन हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन, क्या नाम पड़ेगा? इधर मिथाइल, देखिए इधर क्या है भाई, इधर तो मिथाइल है, और ये देखिए सी टू एच फाइव क्या होगा? इथाइल। तो पहले ई इथाइल लिखाएगा कि मिथाइल लिखाएगा? क्या लिखाएगा जी? मिथाइल लिखाएगा। तो क्या लिखेंगे? <clears throat> इथाइल, फिर से methyl ketone, ethyl methyl ketone. जैसे ये करना, carbon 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 carbon, ये तो बहुत इजी है। यहाँ पे लगा दिए ऑक्सीजन डबल बॉन्ड से, तीन हाइड्रोजन इधर, तीन हाइड्रोजन इधर, दो हाइड्रोजन इधर, दो हाइड्रोजन इधर, क्या नाम पड़ेगा? देखिए ये क्या है, इथाइल है, और उधर साइड भी इथाइल है, ये इथाइल और बेचारा ये भी इथाइल है। क्या नाम होगा? इथाइल इथाइल कीटोन, या डाई इथाइल कीटोन भी बोल सकते हो, या डाई इथाइल कीटोन भी आप बोल सकते हो। तो I think ये सारा चीज क्लियर होते जा रहा होगा, जल्दी से आप इसको नोट कर लें। अब मैं कुछ और क्वेश्चंस करा दे रहा हूं कॉमन नेमिंग पर। आप ये क्वेश्चन करने की कोशिश करें, carbon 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 carbon, एक दो तीन चार पाँच छः सात। हाँ, अब यहाँ से, ओ सॉरी, डबल बॉन्ड से ऑक्सीजन, ठीक है, एक यहाँ से कार्बन और एक यहाँ से कार्बन। इसका क्या नाम होगा जल्दी से बताएं आप, जल्दी से बताएं, मैं ऊपर वाला को तब तक मिटा दे रहा हूं। जल्दी से बताएं इसका नाम, बहुत इंपॉर्टेंट है।
जल्दी से बताया, मैं बता दूं अब। चलिए हाइड्रोजन लगा लो, तीन हाइड्रोजन इधर, तीन हाइड्रोजन इधर, तीन हाइड्रोजन इधर, दो हाइड्रोजन नहीं, तीन हाइड्रोजन इधर, एक हाइड्रोजन इधर, दो हाइड्रोजन इधर, अब दो हाइड्रोजन इधर, एक हाइड्रोजन इधर, ठीक है। क्या नाम होगा? देखिए बीच से जुड़ा है ना एक कार्बन, तो इसके लिए आइसो यूज करते हैं। और देखिए जो functional_group से कार्बन जुड़ा है उस कार्बन के अगल बगल कितने कार्बन है, ये देखिए functional_group, इस functional_group के बगल में ये कार्बन जुड़ा हुआ है और इस कार्बन से कितना कार्बन जुड़ा हुआ है, एक ये कार्बन जुड़ा है और दूसरा ये कार्बन। तो जब ऐसी स्थिति होती है जब functional_group वाले कार्बन से दो कार्बन जुड़ा रहता है तो उसको सेकेंडरी बोलते हैं केमिस्ट्री में। तो यहां वाला का पूरा नाम क्या हो जाएगा, आइसो। और कॉमन नेमिंग में पूरा कार्बन गिना जाता है, उसके लिए रूट वर्ड वो कुछ नहीं होता, वर्ड रूट वगैरह कुछ नहीं होता। एक दो तीन चार, चार है तो ब्यूटाइल। क्या नाम हो गया, आइसोब्यूटाइल। इसका क्या नाम है, देखिए functional_group से ये कार्बन जुड़ा हुआ है, इससे कितना कार्बन जुड़ा हुआ है, ये एक वाला कार्बन, ये, ये पहला कार्बन, ये दूसरा कार्बन, इसका नाम है सेकेंडरी, एस ई सी सेकेंडरी, और चार कार्बन है तो ब्यूटाइल। अब बताइए पहले एस आता कि पहले आई आता, तो पहले आई आता है, पहले इसको लिखेंगे तब इसको लिखेंगे, लिखेंगे आइसोब्यूटाइल, फिर है सेकेंडरी ब्यूटाइल, और उसके बाद कीटोन, उसके बाद कीटोन। समझ में आया? इसको भी आप जल्दी से लिख ले बच्चों, इसको भी आप जल्दी से लिखे तो ठीक है। अब कुछ साइक्लिक स्ट्रक्चर वाला कर लेता हूं मैं, शायद आपने ये सारा लिख लिया होगा, कुछ साइक्लिक स्ट्रक्चर वाला कर लेता हूं। चलिए जी ये करके दिखाइए, चलिए इसको कर लीजिएगा। हाइड्रोजन लगा दूं, तीन हाइड्रोजन इधर, दो हाइड्रोजन इधर, इसका क्या नाम होगा? देखिए आप सोच नहीं पा रहे हैं, अब इसी को मैं थोड़ा इस वाले को इसको उर्र ऐसे ले जाइए, देखिए मैं इसी को ऐसे बना दूं तो देखिए आपको बातें समझ में आने लगेंगी। देखिए ये वाले को कौन, ये कौन सा अल्काइल ग्रुप है, इसको बोलेंगे साइक्लोप्रोपाइल, और ये वाला को इथाइल। हो तो गया ना, ये भी एल्काइल ग्रुप, ये भी एल्काइल ग्रुप, बीच में कीटोन, नाम तो लिखा जाएगा साइक्लोप्रोपाइल इथाइल, लेकिन <clears throat> सी पहले आता है ना, तो इसके लिए नाम पड़ेगा साइक्लोप्रोपाइल और यहाँ इथाइल और बीच में है कीटोन, बीच में क्या है? कीटोन। समझ में आ रहा है? आसान है ना? इसको मैं मिटा दूं, चलिए एक और कर लेता हूं, एक और कर लेता हूं। बहुत आसान है बाबू, ये सब कुछ है ही नहीं। एक और कर लेता हूं, जैसे ये, इसको भी आप करने की कोशिश करें खुद से, अभी नहीं। एक कार्बन, ऑक्सीजन, ओ वेरी सॉरी, एक और कार्बन, एक और कार्बन। इसको कर लोगे, फिर से इसको ले जाओ, इधर लगा दो, फिर बातें समझ में आने लगेंगी। इसी को मैं बना दूं अच्छे से, देखिए इसी को मैं ऐसे बना दे रहा हूं, ट्र, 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 यहाँ पे कार्बन और इससे ऑक्सीजन, यहाँ कार्बन और यहाँ कार्बन। देखिए ये हो गया, इसका क्या नाम है? साइक्लो पेंटाइल। और ये वाला का, अच्छा इसमें हाइड्रोजन लगा लीजिए, तीन हाइड्रोजन, इधर दो hydrogen, C two H five ethyl. ओ भाई इतना इजी। तो और बीच में कीटोन है, क्या नाम पड़ेगा? ई पहले आता कि सी पहले आता? सी आता, तो पहले सी को लिखेंगे, अल्फाबेटिकली लिखते हैं, साइक्लोपेंटाइल, फिर से इथाइल और बन गया कीटोन। बीच में कीटोन है ना, ये देखिए, यही तो नाम पड़ेगा ना। आसान है, है ना आसान? एक और करा दूं इसी तरह का। अच्छा वो होमवर्क रख लेना, वो होमवर्क रख लेना। चलो ये कला, ये वाला कर लेना, ये कार्बन, ये double bond oxygen, carbon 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 कर लोगे, इसका कॉमन नेमिंग कर लोगे आप, करके आना, होमवर्क है, ठीक है। दिस इज योर होमवर्क, मतलब कमेंट बॉक्स में आपको कमेंट करके बताना है, ठीक है। मैं वहां सही आंसर भी पिन कर दूंगा, ठीक है बच्चों। ठीक है बच्चों, तो आज का लेक्चर आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। पढ़ाई करते रहिएगा, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। All the very best.